मासस के केंद्री अध्यक्षवा पूरो विधायक आनन महतो गुरू आरको बेलगडिया पहुँचे आठ दिनों से अनिश्चित काली नधरने पर बैठे आंदोलनकारी रहयतों का होसला अपजाई किया कहा कि BCCL प्रबंधन कानून के कटगरे में है BCCL प्रबंधन ने उम्राज्य सरकार 2013 में बने भूमी अधिग्रहन अधिनियम के संसोधन का उलंगन कर रही है गोलमारा सहीच 17 गाओं की जमीन MOCP के परियोजनार्थ 35 वर्ष पूरव अधिग्रहन किया गया इसके बाद BCCL ने कोई कबजा नहीं किया जिस सुद्देश से जमीन ली गई वह भी पूरा नहीं हुआ योजना फेल हो गई भूमी अधिग्रहन अधिनियम संसोधन कानून के मुताबिक 12 वर्ष तक कंपनी यदी जमीन पर कबजा नहीं करती है तो जमीन किसानों के पास चली जाती है कहा कि भूमी भचाओ संगर समिती के आंधोलन के साथ है साथी वे आंधोलन के भागीदारी भी बने रहेंगे है जमीन के अगर 12 साल पर कुपयोग नहीं किया तो स्वत्र रहतों को जमीन हो आपसी हो जाएगी साथी साथ इस विशाय में त्री प्रक्षिय बारता भी आज चे तिस साल पहले होगी थी जिसमें तह था यह उचीत मुवजा और 900 से जादे लोगों को नोक्री देने की बार थी लेकिन उचीत मुवजा तो मिला ही नहीं सब को मिला नहीं अभी तक इसके साथ साथ जो 900 से जादे नोक्री देने की बार वह भी नहीं कियो लग चार सो नहीं सिमट गया इसलिए प्रवाध्णन ने कानुन का भी बुभंधन किया है और आपका जो गई वाध्ता भी बुभंधन किया इसलिए आज अगर सभी माना में विकार हो तो आज प्रवंधन कानुन के करड़े मैं है और यह चीज को देखते हुए कहां के दमता ये गुल्मारात था अजल वगल की जो प्रवाली जानती लोग हैं। ये तमाम लोग आज ये का रहे हैं कि प्रवशन ने कानून का उजण हड़ किया है, कि कुछ के वागता का उज़ना किया है। इसलिए इसके विरुत ने कानूनी कानूराई की जाए। अगर नहीं करती है तो अगर कोई सोचता है कि अंधुलाण दो चाद दिन में आगे जा करके रुप चाहेगा। लेकिन आज का जो इस्थिती हिं आर्थिक इस्थिती ये इस्थिती हमेशा उख्जा भठते रहेगी। प्रवंधन का जो गलत प्रयोग उस प्रयोग जो जनाहित की हाड में नहीं था जन्ता के अनुकुल में नहीं है इसलिए लोगों में अक्रोष है जो प्रवाबकारी जो रियत हैं उन लोगों में अक्रोष है और वे अपने अक्रोज को पाइदा कर रहे हैं, यह कोई राजनितिक बात रही है, को नरूप से या तीजी से समझ लिट रहे हैं.